248 मिलियन डॉलर्स यानी एक हज़ार आठ सौ बावन करोड़ बयानवे लाख बयासी हज़ार आठ सौ रुपये। ये है कीमत दोस्तों दुनिया के सबसे महंगे फुटबॉल ट्रांसफ़र की, जो psg ने बार्सिलोना को पे किया था 2017 में, जब उन्होंने उनसे नेमार खरीदा। 100 मिलियन, 150 मिलियन, 200 मिलियन, 50 मिलियन, ये क्या है? ये ऐसी प्राइजेस क्यों होती हैं किसी भी फुटबॉल ट्रांसफ़र की? एक फुटबॉल ट्रांसफ़र कैसे काम करता है? ट्रांसफ़र विंडो कब कब एक्टिव रहती है? तो दोस्तों आज के वीडियो में हम समझेंगे फुटबॉल Transfer Market के basics. Welcome back to Drog BABA। और दोस्तों अगर आपको ये कंटेंट पसंद आ रहा है तो please consider subscribing, leave a like and share the content across your friends and family, it really helps me out. और दोस्तों आज बात करेंगे हम, क्योंकि ट्रांसफ़र विंडो चल रहा है, ट्रांसफ़र का मौसम है, रोज़ आप लोग सुनते होंगे कि ये प्लेयर ये क्लब ज्वाइन कर लिया, फलाना प्लेयर ढिमका क्लब से लिंक्ड है, तो ये सब चीज़ें क्या है, ये कैसे काम करता है ये Transfer Market? तो जो ट्रांसफ़र विंडो होता है दोस्तों फुटबॉल में, वो ज़्यादातर देशों में 1 जुलाई से 31 अगस्त तक और 1 जनवरी से 31 जनवरी तक होता है। यही 3 महीने का टाइम है जिसमें आप अपने फुटबॉल के ट्रांसफ़र्स कर सकते हैं। तो अगर किसी टीम को कोई प्लेयर खरीदना है तो वो सिर्फ इन्हीं 3 महीनों में ऑपरेट कर सकता है। 1 जुलाई से जो 31 अगस्त तक की जो ट्रांसफ़र विंडो होती है उसको कहा जाता है समर ट्रांसफ़र विंडो, और 1 जनवरी से जो 31 जनवरी की विंडो होती है उसको कहा जाता है विंटर ट्रांसफ़र विंडो। तो अगर किसी क्लब को कोई प्लेयर खरीदना होता है तो इसका कोई सेट पैटर्न नहीं है कि वो उसको अप्रोच कैसे करेगा। यूजुअली एक इनफॉर्मल अप्रोच की जाती है किसी प्लेयर को फ़ोन या ईमेल के थ्रू, और फिर अगर वो प्लेयर इंटरेस्टेड है वो क्लब ज्वाइन करने में तो यूजुअली प्लेयर ये कहता है कि आप मेरे रिप्रेजेंटेटिव्स या एजेंट से बात करें। एजेंट का मतलब दोस्तों अगर आसान भाषा में समझे तो मैनेजर ही हो गया, जैसे जो प्लेयर के डील्स और जो भी एड डील्स हो गए या जो भी प्लेयर के फाइनेंशियल डिसीजंस होते हैं उनको मैनेज करते हैं। जैसे कोई भी ब्रांड या कोई भी क्लब अगर अप्रोच करता है प्लेयर को तो वो उसने अपने एजेंट से नेगोशिएशन करवाता है सारे, जिससे वो एजेंट जो होता है उसको बेहतर समझ होती है सारे फाइनेंसेस की, सारे कमर्शियल पॉइंट ऑफ व्यू की उस डील के, और वो उस प्लेयर को बेहतर डील दिला सकता है। यूजुअली जो एजेंट का काम रहता है वो ऐसा रहता है कि प्लेयर को बेहतर सैलरी दिलवाना, बेहतर डील दिलवाना, और अभी जो उसको अपने प्रेजेंट क्लब में मिल रहा है उससे वो बेहतर डील कैसे पा सकता है अपने नेक्स्ट क्लब में। और अगर एजेंट और प्लेयर की जो डिमांड्स होती हैं उससे वो क्लब अग्री करता है तो क्लब फिर उस क्लब को अप्रोच करता है जिसका वो प्लेयर ऑलरेडी पार्ट है। फिर सेलर क्लब बायर क्लब के सामने एक प्राइस रखता है और उस प्राइस पे फिर नेगोशिएशन होती है, और अगर वो प्राइस दोनों क्लब्स के हिसाब से बैठ जाती है तो डील जो है वो फाइनल हो जाती है। फिर तो जो प्लेयर है वो दूसरे क्लब में चला जाता है एक बार जो भी स्टिपुलेटेड प्राइस है अगर उस पर अग्रीमेंट आ जाता है दोनों क्लब्स का। तो ये तो हो गई बात दोस्तों नॉर्मल ट्रांसफ़र की, लेकिन कुछ केसेस में ऐसा होता है कि जो प्लेयर होता है वो अपने क्लब के द्वारा ट्रांसफ़र लिस्टेड नहीं होता। ट्रांसफ़र लिस्टेड का मतलब कि क्लब नहीं चाहता कि वो प्लेयर जाए, तो इस केस में क्या होगा? हम नेमार का ही एग्जाम्पल लेते हैं जिनकी बात हमने वीडियो के शुरू में करी थी, तो वो ट्रांसफ़र लिस्टेड नहीं थे, तो उसका प्राइस कैसे फिक्स किया जाता है? तो दोस्तों यहाँ पे आते हैं दो क्लॉज, बाय आउट क्लॉज और रिलीज क्लॉज। इनका मतलब क्या है?
दोनों ही केसेस में क्लब जो है वो प्लेयर पे एक अमाउंट फिक्स कर देता है कि अगर उस प्लेयर को वो क्लब छोड़ के जाना है तो इतना अमाउंट पे करना पड़ेगा। बायोआउट क्लॉज में प्लेयर खुद वो अमाउंट पे करके जाता है, बट यूजुअली दोस्तों ऐसा होता नहीं है। तो जो क्लब इंटरेस्टेड होता है प्लेयर में वही उसका बायआउट क्लॉज पे कर देता है। और सेम चीज़ दोस्तों जब क्लब डायरेक्टली पे कर देता है दूसरे क्लब को, उसको कहा जाता है रिलीज क्लॉज। ये दोनों जो बायआउट क्लॉज और रिलीज क्लॉज, आप मान लीजिए एक ही टाइप की चीज़ है। ये एक प्राइस है जिससे प्लेयर को प्रोटेक्ट किया जाता है, जिससे कोई भी क्लब आके आसानी से आपके प्लेयर को छीन के ना चली जाए। फॉर एग्जाम्पल नेमार का जो बायआउट क्लॉज था वो 248 मिलियन डॉलर का था, जिसकी बात हमने वीडियो के शुरू में करी। तो 248 मिलियन डॉलर देने के बाद ही psg बार्सिलोना से नेमार को लेके गई। और दोस्तों एग्जाम्पल के तौर पर अगर हम लें अर्लिंग हालैंड का ट्रांसफर सागा जो चल रहा है, तो उनका कॉन्स्टेंटली लिंक आ रहा है अभी chelsea से। तो जब अर्लिंग हालैंड को dortmund ने साइन किया था तो उनके कॉन्ट्रैक्ट में एक क्लॉज था, तो उनके कॉन्ट्रैक्ट में एक कंडीशन थी कि जो उनका रिलीज क्लॉज है वो जून 2022 से पहले एक्टिवेट नहीं हो सकता, और उसकी जो वैल्यू है वो 75 मिलियन यूरोज यानी 91 मिलियन डॉलर्स के आसपास है। तो अगर किसी भी टीम को अर्लिंग हालैंड को खरीदना है तो नेक्स्ट ईयर 75 मिलियन दे के आराम से dortmund से अर्लिंग हालैंड को खरीद सकते हैं, क्योंकि chelsea को पता है कि नेक्स्ट सीजन 75 मिलियन बहुत अफोर्डेबल अमाउंट है बड़े-बड़े क्लब्स के लिए, और कंपटीशन भी बहुत ज़्यादा हो जाएगा क्योंकि अर्लिंग हालैंड एक सुपरस्टार साइनिंग है। तो अभी जो बात चल रही है अर्लिंग हालैंड की, वो dortmund की टर्म्स पे चल रही है। dortmund कह रही है कि 150 मिलियन जो प्राइस है वो है अर्लिंग हालैंड का। अगर आपको अर्लिंग हालैंड को अभी खरीदना है तो आपको 150 मिलियन पाउंड्स के आसपास देना पड़ेगा, यानी 175 मिलियन यूरो। क्योंकि इनका रिलीज क्लॉज जो है वो एक साल तक एक्टिवेट नहीं होगा, तो dortmund अपने हिसाब से प्राइस कोट कर सकते हैं, जो कि ऑलमोस्ट डबल है जो उनका रिलीज क्लॉज होगा अगले साल से। तो ये भी एक कंडीशन होती है दोस्तों, अगर रिलीज क्लॉज आपका एक्टिवेटेड नहीं है लेकिन आपको फिर भी वो प्लेयर खरीदना है तो जो मुंह मांगी कीमत है सामने वाला क्लब मांग रहा है आपको वो पे करनी पड़ेगी। इसमें आप नेगोशिएशन कर सकते हैं चाहे तो, लेकिन इसमें जो कीमत होती है वो यूजुअली बहुत ज़्यादा देनी पड़ती है जो उस प्लेयर की मार्केट वैल्यू होती है उससे। अब दोस्तों ये तो बात हो गई जो प्लेयर्स अंडर कॉन्ट्रैक्ट होते हैं या जो प्लेयर ट्रांसफर लिस्टेड नहीं होते हैं या जिनका रिलीज क्लॉज अभी एक्टिवेट नहीं हुआ है उनके ट्रांसफर की। कुछ प्लेयर्स होते हैं दोस्तों जो फ्री एजेंट हो जाते हैं। फ्री एजेंट्स कौन होते हैं? जिनका कॉन्ट्रैक्ट खत्म हो गया है। फॉर एग्जाम्पल जैसे कोई प्लेयर किसी टीम को ज्वाइन करता है और वो उससे पाँच साल का कॉन्ट्रैक्ट साइन करता है, तो पाँच साल का अगर वो टाइम पीरियड पूरा हो जाता है और वो टीम उसका कॉन्ट्रैक्ट रिन्यू नहीं करती तो वो फ्री एजेंट हो जाता है। तो फॉर एग्जाम्पल जैसे दोस्तों लास्ट सीजन की समर TRANSFERWINDOW में chelsea ने थियागो सिल्वा को साइन किया था psg से, क्योंकि psg ने उनका कॉन्ट्रैक्ट रिन्यू नहीं किया था और उनका कॉन्ट्रैक्ट भी ओवर हो गया था psg के साथ, तो chelsea ने उनको फ्री पे ट्रांसफ़र करा। और इस सीज़न की एक बात करें तो सर्जियो एग्वेरो जो मैनचेस्टर सिटी के लिए खेले दस साल, उनका भी कॉन्ट्रैक्ट रिन्यू नहीं किया मैनचेस्टर सिटी ने, तो वो फ्री ट्रांसफर पे बार्सिलोना चले गए। मतलब बार्सिलोना को कोई भी पैसा नहीं देना पड़ा मैनचेस्टर सिटी को सर्जियो एग्वेरो को लाने के लिए।
इसमें सिर्फ आपको प्लेयर से पर्सनल टर्म्स अग्री करनी होती है, जैसे सैलरी वगैरह और कोई उनकी अगर पर्सनल टर्म्स हो, और प्लेयर यूजुअली आपकी टीम के लिए साइन कर लेता है। ये दोस्तों यूजुअली होता है जब प्लेयर अपने लेट थर्टीज़ में होते हैं या प्लेयर अपना प्राइम क्रॉस कर चुके होते हैं। एक एग्जाम्पल था ओलिवियर जिरू का, जिनके बारे में मैंने पिछले वीडियो में भी बताया था। तो उनका कॉन्ट्रैक्ट खत्म हो गया था दोस्तों, लेकिन chelsea ने उनका एक साल से कॉन्ट्रैक्ट वापस एक्सटेंड कर दिया था अभी। तो इस वजह से AC Milan को एक मिलियन यूरो की प्राइस देनी पड़ी chelsea को उनको खरीदने के लिए। तो ये एग्जाम्पल होता है फ्री एजेंट का। एक और तरीका जिसमें प्लेयर्स का ट्रांसफ़र होता है एक क्लब से दूसरे क्लब में, उसको कहा जाता है लोन। लोन के द्वारा भी एक प्लेयर एक क्लब से दूसरे क्लब में जा सकता है। एक लोन मूव में कोई ट्रांसफ़र फी का इन्वॉल्वमेंट नहीं होता है। अगर कोई प्लेयर अपने क्लब से दूसरे क्लब में जा रहा है लोन पे, तो उसमें कई सारे क्लॉजेज होते हैं। फॉर एग्जाम्पल अगर हम बात करें chelsea के पॉइंट ऑफ व्यू से, तो chelsea का जो यूथ अकेडमी है उसमें इतने अच्छे अच्छे प्लेयर उभर के आते हैं, लेकिन सबको फर्स्ट टीम में चांस नहीं मिलता। तो chelsea जानी जाती है प्लेयर्स को लोन पे बहुत फ्रीक्वेंटली भेजने के लिए। अब अगर हम इस सीज़न की बात करें तो बिली गिलमोर जैसे उनको नॉरिच भेजा गया है लोन पे इस पूरे सीज़न के लिए, तो एक सीज़न पूरा नॉरिच के लिए खेलेंगे, बट वो रहेंगे chelsea के ही प्लेयर। दूसरा एग्जाम्पल देना चाहेंगे दोस्तों फिकायो टमोरी का। फिकायो टमोरी chelsea से मिलान गए थे लास्ट सीजन लोन पे, और उसमें एक ऑब्लिगेशन टू बाय का क्लॉज डाला गया था। ऑब्लिगेशन टू बाय का मतलब यह है कि अगर मिलान को वो प्लेयर अच्छे लगे, जैसे टोमोरी मिलान को अच्छे लगे, अगर मिलान वो फी को अग्री करती है जो कि उन्होंने किया तीस मिलियन यूरो, तो chelsea मना नहीं कर सकती टोमोरी को बेचने से। तो यही इस ट्रांसफ़र में हुआ, टोमोरी को इसीलिए chelsea छोड़ के मिलान जाना पड़ा, और टोमोरी भी ऑब्वियसली इंटरेस्टेड थे मिलान ज्वाइन करने में, तो इस तरीके से ये जो लोन मूव है ये परमानेंट डील में ट्रांसफॉर्म हो गया। एक ऑप्शन ये भी होता है दोस्तों कि अगर कोई प्लेयर दूसरे टीम में लोन पे जा रहा है और वो वहां जाके अच्छा खेलता है, तो पेरेंट क्लब का पास ऑप्शन होता है कि उसमें बाय बैक क्लॉज डाल दे कि अगर ये प्लेयर तुम्हारे यहाँ लोन पे अच्छा खेल गया तो ये हमारी टीम में आके वापस खेलेगा। तो ये कुछ तरीके हैं दोस्तों जिसमें ट्रांसफर्स होते हैं दो क्लब्स के बीच में किसी एक प्लेयर को लेके। अब जब प्लेयर की सारी ट्रांसफ़र फ़ी या वो लोन पे जा रहा है और ये सब चीज़ें फाइनल हो जाती हैं, पर्सनल टर्म्स भी अग्री हो जाती हैं प्लेयर से, इंक्लूडिंग इस बोनसेस और सैलरीज, तो बस दो ही चीज़ें बचती है दोस्तों। एक होता है मेडिकल, जिसमें एक प्लेयर का मेडिकल टेस्ट होता है जिसमें एम आर आई, ई सी जी वगैरह वगैरह ये सब बेसिक टेस्ट होते हैं, और अगर वो उस टेस्ट को पास कर लेते हैं तो वो क्वालिफाई हो जाते हैं। ज़्यादातर प्लेयर्स कर ही लेते हैं। बहुत कम ऐसा केस हुआ है कि किसी मेडिकल फेल होने की वजह से कोई ट्रांसफ़र रुका हो, बट अगर मेडिकल फेल होता है तो वो ट्रांसफ़र नहीं होता है। क्लब मना कर सकता है कि आपका प्लेयर मेडिकली फिट नहीं है तो हम उसका ट्रांसफ़र जो है वो नहीं एक्सेप्ट कर सकते। और फिर जब सारी फॉर्मेलिटीज़ पूरी हो जाती हैं तो प्लेयर का दोस्तों प्रेजेंटेशन होता है। वो प्लेयर को प्रेजेंट करने का तरीका हर क्लब का अलग होता है। अगर स्पेनिश क्लब्स की बात करें तो अगर कोई बहुत बड़ा प्लेयर उनके क्लब में आता है तो पूरे स्टेडियम के सामने प्रेजेंटेशन होता है उसका, नहीं तो वो नॉर्मली अपने वेबसाइट पे, अपने Twitter पे उसका अराइवल अनाउंस कर सकते हैं।
अभी दोस्तों TRANSFERWINDOW चालू है, 31 अगस्त तक ये ऑपरेशनल रहेगा। और अभी हम बड़े ट्रांसफ़र की बात करें तो जेडन सैंचो बोरुसिया dortmund से आ चुके हैं manchesterunited, कुछ 85 मिलियन यूरोस के आसपास उनकी ट्रांसफ़र फी अग्री की गई है। तो ये एग्जांपल है दोस्तों एक बिग मनी मूव का जो इस समर TRANSFERWINDOW में हुई है। तो ये है दोस्तों कुछ बेसिक्स FOOTBALLTRANSFERWINDOW के, कैसे एक प्लेयर एक क्लब से दूसरे क्लब में जाता है, क्या-क्या उसमें फैक्टर होते हैं, क्या-क्या उसमें पार्टीज इन्वॉल्व होती हैं, ये सारी चीज़ें आज हमने डिस्कस करी। अगले वीडियो में दोस्तों मैं बताऊंगा कि एक प्लेयर का मार्केट वैल्यू कैसे फिक्स किया जाता है। आई होप आज का ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो, इन्फॉर्मेटिव लगा हो और आपके थोड़े से डाउट्स जो हैं ट्रांसफर मार्केट को लेके फुटबॉल में वो क्लियर हुए हो। अगर मैंने कोई पॉइंट मिस किया तो प्लीज़, अ, मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। चलिए दोस्तों फिर कल मिलेंगे अगले वीडियो के साथ। जब तक अपना ध्यान रखें, take care of yourself, take care of families and don't forget to keep the blue flag flying high.